सभी को जय हिंद। मैं नितिन निकोडे स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NCC the way of success में। देखिएगा शाम के आठ बज चुके हैं, हम लाइव आ चुके हैं। फटाफट सभी कैडेट जल्दी से लाइव आ जाए और जिनको भी नोटिफिकेशन मिल चुका है सभी मुझे चैट बॉक्स में रिस्पॉन्ड करें। चलो तो आज की इस क्लास में हम मॉडल पेपर टू के बारे में डिस्कस करेंगे। आप में से बहुत सारे नए स्टूडेंट्स हैं जो 2023 में वो एनसीसी में भर्ती होना चाहते हैं और आप सभी को पता है कि मैं कुछ दिन के लिए दिल्ली आया हूँ, इसलिए जो है मैं अपना फेस यहाँ पे नहीं दिखा सकता हूँ, ठीक है। फिलहाल अभी जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ना, तो ये वीडियो मैं कुतुब मीनार के पास जो है वो बैठ कर बना रहा हूँ, तो मैं आपको ये वीडियो में भी दिखाऊँगा, ठीक है। तो चलो आज की हमारी इस क्लास को शुरुआत करते हैं। आप में से जितने भी बच्चे आ चुके हो सभी का स्वागत है और सभी आप ए बी सी डी में भी आंसर दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो पहला सवाल है बच्चों, एनसीसी महानिदेशक की रैंक क्या होती है? Lieutenant general, general, major general या ब्रिगेडियर? तो आपकी तरफ से क्या आंसर होगा? ट्राई करो सभी। एनसीसी महानिदेशक की रैंक क्या होती है? बिल्कुल सही है, परफेक्ट। जिन्होंने भी ऑप्शन ए बोला है ना उन सभी का सही है, lieutenant general is the right answer, perfect है। नेक्स्ट अगला सवाल बच्चों, करो या मरो का नारा किसने दिया था? आपके सामने क्वेश्चन नंबर टू है कि करो या मरो का नारा पंडित जवाहरलाल नेहरू जी, शहीद भगत सिंह जी, महात्मा गांधी जी या नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी। तो आंसर करेंगे सभी बच्चे, किसके तरफ से सही आंसर होगा? बिल्कुल सही है, परफेक्ट। बच्चों करो या मरो का जो नारा है वो दिया था महात्मा गांधी जी ने, और जिन्होंने भी ऑप्शन सी बोला है ना उन सभी का सही है, परफेक्ट है, गुड, शाबाश। Mahatma Gandhi ji is the right answer है ना। बिल्कुल सभी बच्चों के चार्ट्स में देख रहा हूँ और मुझे पता चल गया है कि आज की इस क्लास में कौन कौन प्रेजेंट है। ओके, मैं देख ही रहा हूँ। नेक्स्ट बच्चों अगला सवाल है, जंतर मंतर भारत के कौन से राज्य में स्थित है? जंतर मंतर महाराष्ट्र, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश या दिल्ली? तो आपकी तरफ से क्या आंसर होगा? सभी आंसर बताने की कोशिश करेंगे। जंतर मंतर भारत के कौन से राज्य में है? बिल्कुल सही है, Delhi is the right answer, option D is the right answer, perfect, क्या बात है। चलो भैया अभी मैं दिल्ली में ही हूँ तो आपको जो है मैं दिल्ली का आ, कुतुब मीनार दिखा देता हूँ। देखो भैया वीडियो बना रहा हूँ मैं बैक कैमरे से, ये देखो घास दिखाई दे रही है सभी को, बढ़िया घास में बैठा हूँ यहाँ पे और यहाँ से कुतुब मीनार को देखते देखते मैं साथ में वीडियो भी बना रहा हूँ, ठीक है। और बाकी यहाँ का देख लो भैया, ऐसे माहौल है, देखिएगा इस तरीके से, और यहाँ पे आपको कुतुब मीनार देखने को मिल जाएगा। चलो भैया अपन वीडियो अपना क्लास कहीं लेट ना हो जाए तो पहले इसके तरफ डिस्कस कर लेते हैं क्लास की तरफ। चलो अगला सवाल बच्चों आप ही के सामने, तंजानिया देश की आपको राष्ट्रीय मुद्रा बताना है, करेंसी बताना है। तंजानिया देश की करेंसी क्या होगी?
पुला है, डॉलर है, शिलिंग है या रुपया है? तंजानिया की करेंसी आपको बताना है। बिल्कुल सही है, तंजानिया की करेंसी है बच्चों शिलिंग। जैसे अपने भारत की करेंसी है रुपया, वैसे तंजानिया की करेंसी है शिलिंग। और जिन्होंने भी शिलिंग बोला है उन सभी का सही है, परफेक्ट आंसर है। ओके नेक्स्ट बच्चों, अगला सवाल है, अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? अर्जुन पुरस्कार कौन से क्षेत्र में दिया जाता है? चिकित्सा, खेल, सामाजिक क्षेत्र या शैक्षिक क्षेत्र? तो आप सभी आंसर बताने की कोशिश करेंगे। अर्जुन पुरस्कार, ठीक है, बिल्कुल सही है, परफेक्ट। मैं सभी बच्चों के चार्ट्स देख रहा हूँ और यहाँ पे मुझे सभी के जो आंसर्स है ना वो एकदम परफेक्ट और सटीक आंसर मुझे मिल रहे हैं बच्चों। द राइट आंसर इज खेल क्षेत्र इज द राइट आंसर. क्रीड़ा क्षेत्र जिन्होंने भी स्पोर्ट्स बोला है उनका सही है, ठीक है, ऑप्शन बी आप सभी का सही है। ओके नेक्स्ट, आप एबीसीडी में आंसर दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट जल्द से जल्द आंसर देने की कोशिश करना। ओके नेक्स्ट बच्चों, स्वामी विवेकानंद जयंती कब सेलिब्रेट की जाती है? स्वामी विवेकानंद जयंती आंसर करो जल्दी से, कब मनाया जाता है स्वामी विवेकानंद जयंती? बिल्कुल बिल्कुल सही है, द राइट आंसर इज 12 जनवरी। जिन्होंने भी 12 जनवरी बोला है ना उन सभी का सही है, परफेक्ट। ओके गुड, नेक्स्ट अगला सवाल है आप ही के सामने, next question is on your screen. बच्चों क्वेश्चन नंबर 7 है, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? 22 मार्च है, 25 अक्टूबर है, 1 अप्रैल है या 20 नवंबर है? विश्व जल दिवस, वर्ल्ड वाटर डे कब सेलिब्रेट करोगे आप सभी? अरे आंसर बताओ सभी, सभी के चार्ट्स में देख रहा हूँ कि कौन कौन कैसे आंसर दे रहा है, तो थोड़ा सा आंसर देते रहना है और कोशिश करना है कि सबसे पहले और सही जवाब आपका आ जाए। ओके गुड बच्चों, जिन्होंने भी आंसर दिया है द राइट आंसर इज 22 March is the right answer, ठीक है, option A is the right answer, 22 March आपका सही है। ओके नेक्स्ट अगला सवाल है, विक्टोरिया मेमोरियल कहाँ पर स्थित है? आंसर करेंगे सभी। विक्टोरिया मेमोरियल मुंबई है, मैसूर है, कोलकाता या जयपुर है? विक्टोरिया मेमोरियल बहुत कम बच्चों की तरफ से आंसर आएगा, देखो अभी इसका सही वाला, मैं सभी के चार्ट्स देख रहा हूँ। क्या बात है, ओहो हो हो, गुड, शाबाश, वेरी गुड एंड एक्सेलेंट। बच्चों जिन्होंने भी आंसर दिया है ना द राइट आंसर इज, आप में से कोलकाता जिन्होंने भी बोला है तो विक्टोरिया मेमोरियल है कोलकाता में, ठीक है, Kolkata is the right answer. Next question, अगला सवाल है आपके सामने, वो है बच्चों चिल्का झील भारत के कौन से राज्य में? क्वेश्चन नंबर 9, चिल्का झील भारत के कौन से राज्य में? महाराष्ट्र, उड़ीसा, राजस्थान या मध्य प्रदेश? चिल्का झील बच्चों, चिल्का झील है भारत के उड़ीसा राज्य में, है ना, Orissa is the right answer, option B होगा इसका सही जवाब। और ऑलमोस्ट सभी बच्चे यहाँ पे एकदम सही आंसर दे रहे, option B is the right answer. Next बच्चों अगला सवाल है आप ही के सामने, वो है कश्मीरी किस राज्य की आधिकारिक भाषा है? कश्मीरी कौन से राज्य की आधिकारिक भाषा है? हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर या जम्मू कश्मीर? तो बच्चों कश्मीरी जो है आपको पता है कि कौन सी है रे? मुझे नहीं पता, आप बता दो। भैया सिंपल सी बात है, कश्मीरी जम्मू कश्मीर की तो होगी ना, ऑप्शन डी होगा इसका सही जवाब। कश्मीरी जो है वो जम्मू कश्मीर राज्य की आधिकारिक भाषा है। ओके नेक्स्ट, अगला सवाल बच्चों, कन्नड़ किस राज्य की आधिकारिक भाषा है? कन्नड़, कन्नड़, चलो राजस्थान है, वेस्ट बंगाल है, कर्नाटक है या झारखंड है? बताएंगे आंसर आप सभी। कन्नड़ कौन से राज्य की आधिकारिक भाषा है? बिल्कुल सही है, परफेक्ट। तो बच्चा कन्नड़ जो है वो आपको पता है कि कर्नाटक की है, ठीक है, कन्नड़ कर्नाटक की है, यानी कि option C is the right answer. Next, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बच्चों मेरे पास खून पसीना और आंसू के अतिरिक्त देने के लिए कुछ भी नहीं है, ये स्टेटमेंट किसने दिया था, ऐसा किसने कहा था? आज Churchill ji, Lord Nelson ji, Napoleon ji या सुभाष चंद्र बोस जी? तो आंसर बताएंगे सभी बच्चे, जिसको भी आंसर अगर पता है तो। अगर नहीं पता है तो मैं तो हुई आंसर बताने के लिए, बस आप कोशिश करना, अगर नहीं आता है तो भैया मैं किस लिए हूँ, मैं तो हुई आंसर देने के लिए, है ना। चलो वेरी गुड, जिन्होंने भी आंसर दिया है विंस्टन चर्चिल जी, उनका सही है, option A is the right answer. चलो नेक्स्ट बच्चों, अगला सवाल है, किस राष्ट्रीय नेता को लोकहितवादी कहा जाता है? कौन से राष्ट्रीय नेता को लोकहितवादी कहा जाता है? लाला लाजपत राय जी, मोतीलाल नेहरू जी, गोपाल हरि देशमुख जी या महात्मा गांधी जी? चलो देते जाओ आंसर सभी। तो जिन्होंने भी आंसर दिया है the perfect answer is Gopal Hari Deshmukh is the right answer, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी होगा बच्चों इसका सही जवाब। क्वेश्चन नंबर तेरह का आंसर क्या होगा? Option C Gopal Hari Deshmukh is the right answer, और ये परफेक्ट आंसर है, है ना। चलो नेक्स्ट, अगला सवाल आप ही के सामने है। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, हवा महल कहाँ पर स्थित है? हवा महल आ, जो जोधपुर है, अमृतसर है, जयपुर है या धर्मशाला है? चलो ट्राई करें, हवा महल कहाँ पर स्थित है और कौन बताएगा आप में से सही जवाब। हवा महल कहाँ पर स्थित है? चलो ट्राई करते जाओ सभी। हवा महल है बच्चों, और आप में से जिन्होंने भी सही आंसर दिया है the perfect answer is Jaipur is the right answer, बिल्कुल सही है। जिन्होंने भी जयपुर बोला है उन सभी का सही ऑप्शन सी होगा इसका सही जवाब, है ना। चलो Jaipur is the right answer. Question number पंद्रह आपके सामने बच्चों, पाकिस्तान राज्य की राजधानी क्या है? पा, सॉरी पाकिस्तान राज्य, <laughs> अरे भाई ये क्या हो रहा है, ठीक है ओके भैया, पाकिस्तान की राजधानी, पाकिस्तान देश की राजधानी आपको बताना है। चलो आंसर करेंगे, इस्लामाबाद है, दिल्ली है, काठमांडू है या थिम्पू है? चलो अरे आंसर करो फटाक से, पाकिस्तान, पाकिस्तान की राजधानी क्या है? पाकिस्तान देश की राजधानी क्या है? आंसर बताते जाए सभी, बिल्कुल परफेक्ट बच्चों, जिन्होंने भी आंसर दिया इस्लामाबाद, उन सभी का सही है, Islamabad is the right answer. Next question, question number सोलह बच्चों, मेजर सोमनाथ शर्मा जी को परमवीर चक्र से कौन से साल सम्मानित किया गया था? तो आप सभी को पता है कि मेजर सोमनाथ शर्मा जी को जो है वो नाइनटीन फोर्टी सेवन में जो है वो परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया था, ठीक है, nineteen forty seven is the right answer.
अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सत्रह, बच्चों भारतीय थल सेना को कितने कमांडों में बांटा गया है? One of the most most important question. चलो भारतीय थल सेना को कितने कमांडों में बांटा गया है और कौन है जो आप में से इसका सही आंसर बताने वाला है? चलो ट्राई करो सभी। बिल्कुल सही है, एक्सेलेंट, क्या बात है, परफेक्ट। बच्चों जिन्होंने भी आंसर दिया है ना, इसका सही जवाब है सात command is the right answer, option B is the right answer, ठीक है। जिन्होंने भी सात बोला है उन सभी का सही है, परफेक्ट है। नेक्स्ट अगला सवाल है आप ही के सामने, वो है क्वेश्चन नंबर अठारह। बच्चों बुलंद दरवाज़ा भारत के कौन से राज्य में स्थित है? बुलंद दरवाज़ा राजस्थान है, महाराष्ट्र है, कर्नाटक है या उत्तर प्रदेश है? तो बुलंद दरवाज़ा कौन से राज्य में होगा? सभी आंसर करेंगे, बिल्कुल सही है। बुलंद दरवाज़ा है बच्चों, आपको पता है कि फतेहपुर सिकरी में, उत्तर प्रदेश में। तो जिन्होंने भी यूपी बोला है, उत्तर प्रदेश बोला है, उन सभी का सही है। बुलंद दरवाज़ा है वो है बच्चा यूपी में, ठीक है, उत्तर प्रदेश में। तो याद रखें सभी, सभी के चार्ट्स में देख रहा हूँ कौन कौन बच्चा कैसे आंसर दे रहा है ना, मैं सभी के चार्ट्स देख रहा हूँ, बस इसमें क्या है कि मैं नाम नहीं ले पा रहा हूँ आपके, इसलिए है ना। चलो बच्चों फ्रांस देश की राजधानी क्या होगी? आंसर करेंगे फ्रांस की राजधानी पेरिस है, रोम है, बर्लिन है या कैनबरा है? तो फ्रांस की राजधानी होगी, चलो बताओ आंसर आप सभी। बिल्कुल, तो फ्रांस की होगी बच्चों पेरिस, और जिन्होंने भी पेरिस बोला है उन सभी का सही है, option A is the right answer, है ना। ऑप्शन ए बी सी डी में आंसर दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस आंसर थोड़ा जल्द करना है, बस इतनी है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, बच्चों वर्तमान में भारत के वित्त मंत्री कौन है, फाइनेंस मिनिस्टर कौन है? दो हज़ार बाईस, अभी तो दो हज़ार तेईस चल रहा है, ठीक है। चलो चलो प्रिंट मिस्टेक हो गई है, तो बता दो बच्चों दो हज़ार तेईस में फाइनेंस मिनिस्टर आपको बताना है कौन है। दो हज़ार तेईस में फाइनेंस मिनिस्टर, वित्त मंत्री कौन है? चलो ट्राई करो सभी, बिल्कुल सही है, वेरी गुड। तो बच्चों फाइनेंस मिनिस्टर कौन है? बिल्कुल सही है, श्रीमती निर्मला सीतारमन जी, ओके, याद रखेंगे, option A is the right answer, Shrimati Nirmala Sitharaman ji. Next अगला सवाल है वो है बच्चों जर्मनी देश कौन से महाद्वीप में आता है? जर्मनी देश कौन से महाद्वीप में आता है? एशिया में आता है, यूरोप में आता है, दक्षिण अमेरिका में आता है या उत्तर अमेरिका में आता है? तो आंसर बताते जाओ सभी, क्या होगा आंसर आपके तरफ से? चलो जर्मनी देश कौन से महाद्वीप में आता है? बिल्कुल सही है, परफेक्ट है बच्चों। जर्मनी देश जो है वो आता है यूरोप में, ठीक है, Europe is the right answer, Europe महाद्वीप में। तो याद रखें यूरोप महाद्वीप is the right answer. Next अगला सवाल है आपके सामने बच्चों, गोल गुंबज स्थल भारत के कौन से राज्य में? गोल गुंबज बताओ भारत के कौन से राज्य में है गोल गुंबज? उत्तर प्रदेश में, राजस्थान में, कर्नाटक में है या पंजाब में? गोल गुंबज भारत के कौन से राज्य में है गोल गुंबज? चलो चलो ट्राई करो सभी, सभी के चार्ट्स में देख रहा हूँ।
क्या होगा? बिल्कुल सही है, परफेक्ट है, वेरी गुड एंड एक्सेलेंट, ये बात है ना, बिल्कुल सही है बच्चों। द राइट आंसर इज, जिन्होंने भी आंसर दिया है ना, कर्नाटका, सही है, Karnataka is the right answer है ना, गुड। नेक्स्ट बच्चों, अंग्रेजों ने भारत में पहली फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित की थी? अंग्रेजों ने भारत में पहली फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित की थी? ऑप्शंस आपके सामने, चलो एबीसीडी में आंसर दे दो फटाक से। बिल्कुल, तो यहाँ पे आप में से जिन्होंने भी आंसर दिया है the perfect answer is Surat is the right answer. Option B होगा बच्चों इसका सही जवाब, सूरत होगा इसका सही जवाब। नेक्स्ट अगला सवाल है, भारत के तीनों सेनाओं के सर्वोच्च सेनापति कौन होते हैं? चलो आंसर करेंगे, भारत के तीनों सेनाओं के सर्वोच्च सेनापति या सुप्रीम कमांडर कौन होते हैं? प्रधानमंत्री जी, मुख्यमंत्री जी, रक्षा मंत्री जी या राष्ट्रपति जी? आंसर करो सभी। ये बात है, ये सही आंसर है ना, आपने बिल्कुल सही आंसर दिया है बच्चों। The right answer is Bharat के राष्ट्रपति होते हैं, याद रखना, ठीक है। ऑप्शन डी होगा इसका सही जवाब, राष्ट्रपति is the right answer. Okay, अब किसी किसी को मेरा आवाज़ बहुत धीमे आ रहा होगा क्योंकि आपको पता है कि मैं हूँ भैया इधर दिल्ली में आके, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 25 बच्चों, भारतीय सशस्त्र सेनाओं को कितने भागों में बांटा गया है? आंसर करेंगे सभी, 4 भाग, 5 भाग, 6 भाग या 3 भाग। चलो ट्राई करो, भारतीय सशस्त्र सेनाओं को कितने भागों में बांटा गया है? किसकी तरफ से आंसर होगा इसका सही जवाब? बिल्कुल सही है, जिन्होंने भी 3 भाग बोला है उन सभी का सही है, परफेक्ट है। ओके, वेरी गुड। अब बच्चों आपको पता है कि 25 क्वेश्चन के बाद हम सभी केबीएस खेलते हैं, बट आज की इस क्लास में केबीएस नहीं होगा, कल से हमारा केबीएस स्टार्ट होगा क्योंकि कल जो है मैं पहुंच जाऊंगा। अभी आपको पता है कि मैं फ़िलहाल अभी दिल्ली में हूँ और आपको यहाँ पे जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये कुतुब मीनार के पास में वीडियो बना रहा हूँ। चलो मैं आपको कुतुब मीनार भी दिखा देता हूँ भाई, ठीक है। ये बैक कैमरा से ये देखो भैया घास, ऐसे घास में यहाँ पे मैं बैठा हूँ और ये देखो कुतुब मीनार, ठीक है, आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ये है कुतुब मीनार, देख लो भाई, ठीक है। चलो अभी देख लिया सभी ने कुतुब मीनार। तो यहाँ पे ज़्यादा चिल्ला नहीं सकता हूँ, अगर ज़्यादा चिल्लाऊंगा तो भैया सिक्योरिटी यहाँ से मुझे भगा देगा, है ना। तो इसलिए ज़्यादा आवाज़ भी नहीं कर पाऊँगा, सभी लोग जो है वो मेरे तरफ देख रहे हैं यहाँ से वहाँ, बट क्या है वीडियो तो बनाना पड़ता है यार, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 26 बच्चों, किस मंदिर को ब्लैक पगोड़ा कहा जाता है? आंसर करेंगे सभी, कौन से मंदिर को ब्लैक पगोड़ा कहा जाता है? चलो आपके सामने ऑप्शन है, सभी आंसर देते जाए फटाक से। तो जिन्होंने भी आंसर दिया है the right answer is Surya Mandir Konark is the right answer, option A is the right answer, है ना। गुड, शाबाश, ऑप्शन ए होगा बच्चों इसका सही जवाब, है ना। नेक्स्ट अगला सवाल है आप ही के सामने। नेक्स्ट बच्चों, प्रतिवर्ष हाथी महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? प्रतिवर्ष हाथी महोत्सव कहाँ पे मनाया जाता है? चलो आंसर करेंगे सभी, जयपुर, जोधपुर, अजमेर या मुंबई। तो प्रतिवर्ष हाथी महोत्सव कहाँ पे सेलिब्रेट किया जाएगा? तो जिन्होंने भी आंसर दिया है द परफेक्ट आंसर इज, बच्चों क्या होगा इसका सही जवाब? The right answer is Jaipur is the right answer. क्या होगा? जयपुर होगा।
बिल्कुल सही है, आप सभी बोल रहे हो जयपुर, तो भैया जयपुर ही होगा, बिल्कुल सही है, Jaipur is the right answer, है ना। अगला सवाल बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान कौन से राज्य में स्थित है? सरिस्का नेशनल पार्क आपको बताना है कौन से राज्य में है सरिस्का नेशनल पार्क? कर्नाटक है, राजस्थान है, महाराष्ट्र है या जम्मू कश्मीर है? सरिस्का नेशनल पार्क, तो बच्चों सरिस्का नेशनल पार्क है, आपको पता है, ये आपका आएगा आंसर इसका क्या आएगा बताओ सभी, आप, आप बताओ, मैं तो बताने वाला हूँ। तो बच्चों सरिस्का नेशनल पार्क है राजस्थान में, ठीक है, option B is the right answer. अगला सवाल है आप ही के सामने, नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर देते जाए नेक्स्ट क्वेश्चन का। बच्चों भारत में सबसे बड़ा मूंगफली उत्पादक राज्य, यानी कि सबसे ज़्यादा मूंगफली कौन से राज्य में होती है? आंसर करें, भारत का सबसे बड़ा मूंगफली उत्पादक राज्य। तो भैया मूंगफली कहाँ पे होती है? तो सबसे ज़्यादा मूंगफली आपको पता है ना क्या होगा? बिल्कुल सही है, परफेक्ट, ये बात सभी बच्चों ने आंसर कर दिया है, Gujarat is the right answer, है ना। गुड, शाबाश बच्चों। अभी लास्ट क्वेश्चन है आपके सामने, थल सेना, वायुसेना और नौसेना का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो आपके सामने ऑप्शन से बता दो भैया, इंडियन आर्मी, नेवी और एयरफोर्स का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? चलो ये बात हुई, सभी बच्चों ने आंसर कर ही दिया है। तो बच्चे इसका सही जवाब है New Delhi is the right answer, है ना। गुड, शाबाश। अब बाकी बच्चे, बाकी की क्लास जो है वो कल होगी और सभी बच्चों ने यहाँ पे आंसर दिया है। मैंने सभी के चार्ट देखा है कि कौन-कौन बिल्कुल सही आंसर दे रहा है और सभी बच्चे अभी अपना ध्यान रखें। सभी को गुड नाइट। बिल्कुल मिलेंगे अपनी कल वाली क्लास में, कल से अपनी लाइव क्लासेस शुरू होंगी। सभी बच्चों को गुड नाइट, बिल्कुल मिलेंगे नेक्स्ट वाली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।